नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Lucent Classes चैनल में। मेरा नाम है नितिन कुमार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जुलाई मंथ का Current Affairs पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो का जो फॉर्मेट होगा वो एमसीक्यू होगा। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। हम लोग इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे दोस्तों, जो इम्पॉर्टेंट होगा हमारे एग्जाम प्रोस्पेक्टिस के लिए। दोस्तों, इस वीडियो का PDF आपको हमारे Telegram चैनल पर मिलेगा, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। साथ ही साथ अगर आप मुझे Social Media पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, वहाँ से आप लोग मुझसे ज्वाइन हो सकते हो। और दोस्तों, सबसे ज़रूरी बात, अभी भी 70% लोग जो हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। मैं यार उन सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। इससे काफ़ी हमें मोटिवेशन मिलता है और आगे वीडियो बनाने का प्रेरणा भी मिलता है। तो प्लीज़ यार रिक्वेस्ट है आप सबसे कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए फिर हम लोग शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं। देखिए, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं 11 जुलाई। So option B is the correct answer. इस साल की इसकी थीम क्या रही दोस्तों? देखिए, इस साल की इसकी थीम रही impact of COVID nineteen pandemic on fertility. ये रही इस साल की थीम। तो इम्पॉर्टेंट है थीम, इसको पढ़ लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट बात करेंगे कि अभी हाल में ही third G twenty finance minister और सेंट्रल Bank गवर्नर्स मीटिंग हुई थी दोस्तों। आपको बताना है कि भारत की तरफ से कौन अटेंड किया था इस मीटिंग को। तो देखिए, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी निर्मला सीतारमन जी ने इस मीटिंग को अटेंड किया था भारत की तरफ से। ठीक है, ये मीटिंग कहाँ हुई थी दोस्तों? तो ये सऊदी अरबिया में मीटिंग हुई थी, वर्चुअली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई थी। ये क्यों हुई थी? तो दोस्तों इकोनॉमिक को लेके कि किस तरह कोविड नाइन्टीन की वजह से ग्लोबली जो इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था सभी देश का किस तरह से डाउन हो गया था और इसलिए, इसलिए इसका मीटिंग किया गया था। चलिए ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों प्रेगनेंसी बाइबल के लेखक कौन है। तो देखिए, करीना कपूर खान प्रेगनेंसी बाइबल के लेखक हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कि फॉरेन मिनिस्टर जो जॉर्जिया के हैं उनसे हमारे भारत के कौन से मिनिस्टर यहाँ मिल, से मिलने गए थे। ये आपका ऑप्शन, ऑप्शन दिया हुआ है चार, आपको बताना है सही आंसर। देखिए, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी एस जयशंकर जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, ये फॉरेन मिनिस्टर ऑफ जॉर्जिया से मिले थे। क्यों मिले थे भाई, क्या कारण था? देखिए, ये मिले थे इसलिए क्योंकि यहाँ पर जॉर्जिया और भारत का 25 डिप्लोमेटिक रिलेशन था, हो, हो गया था डिप्लोमेटिक रिलेशन का, इसलिए ये गए थे। और साथ ही साथ बता दें कि ये मिनिस्टर से मिलने के बाद यहाँ पर जॉर्जिया के लोगों को एक स्पेशल गिफ्ट दिए। ठीक है, आप देख सकते हो इमेज में। यहाँ पर एक बात करते हैं केटेन क्वीन थी जॉर्जिया की, जिनमें यहाँ पे बात करें तो इनका एक रेलिक है, मतलब बात करें तो एक निशानी है उनका, एक हड्डी कुछ भी हो सकता है, हड्डी वगैरह या फिर कोई निशानी जो इनको गिफ्ट दिया गया। ठीक है, तो ये चीज़ है जो कि जॉर्जिया के लोगों को, जॉर्जिया के लोग जो थे काफ़ी इससे खुश हुए हैं और कहा जाता है कि एस जयशंकर ने जॉर्जिया के लोगों का दिल जीत लिया। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट बात करें कि अगर इसके कैपिटल के बारे में स्टैटिक्स पार्ट, तो इसकी कैपिटल त्बिलिसी है, जॉर्जियन लहरी इसकी करेंसी है और प्रेसिडेंट हैं इसके सलोम जोराबिचविली। हालांकि बात करें तो जॉर्जिया जो है आपका टर्की के ऊपर देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो इमेज में, रसिया के पास। रसिया और जॉर्जिया का आपस में अनबन चलता है, जैसे कि हमारा इंडिया और पाकिस्तान में चलता है। यहाँ पर बात करें तो फॉरेन मिनिस्टर जिस तरह रसिया में विजिट किए थे और जस्ट उसके बाद जॉर्जिया गए थे, क्योंकि कुछ महीने पहले, कुछ पहले रसिया के जो फॉरेन मिनिस्टर थे हमारे कंट्री में आए थे और पाकिस्तान विजिट किए थे, तो इस तरह से टिट फॉर टैट वाला सिचुएशन दिए इन्होंने। तो ये था दोस्तों। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि कौन सी राज्य सरकार ने यहाँ पर पॉपुलेशन पॉलिसी 2021 और 30 का यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया है। तो देखिए अनाउंसमेंट किया है कि वो अपने स्टेट में इम्प्लीमेंट करेंगे ये पॉलिसी पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए। तो देखिए ये उत्तर प्रदेश की सरकार ने इस पॉलिसी को कहा है, अनाउंसमेंट किया कि इसको इम्प्लीमेंट करेगी ताकि पॉपुलेशन जो है उत्तर प्रदेश का काफ़ी हद तक बढ़ गया है तो उसको कंट्रोल किया जा सके। इसको प्रिपेयर किया गया है हेल्थ डिपार्टमेंट यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। चलिए यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत डायनेमिक लिमिटेड ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ, जो कि ये मैन्युफैक्चरिंग करेगी 499 करोड़ रुपया का एक मिसाइल। आपको बताना है उस मिसाइल का क्या नाम है, सिंपल क्वेश्चन है। देखिए ये है आपका Akash missile. So option four is the correct answer. Akash missile एक सरफेस टू एयर मिसाइल है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये किसके अंडर, किस प्रोग्राम के अंडर इसको डेवलप किया जाएगा, तो ये India integrated guided missile development programme के अंदर इसको डेवलप किया जाएगा। इसके बारे में कुछ बता दें, जैसे कि बी डी बी डी एल के बारे में, भारत डायनेमिक लिमिटेड के बारे में, तो ये कौन कौन सी मिसाइल मैन्युफैक्चरिंग करती हैं। देखिए ये anti tank guided missile manufacturing करती है, air to air missile manufacturing करती है, air to surface weapon launcher, test equipment और एक्सेट्रा, ये सब ये लोग मैन्युफैक्चरिंग करता है। इसके स्टार्टिंग पार्ट जाने के लिए क्या है, स्टार्टिंग पार्ट जानने के लिए यह है कि इसका हेड क्वार्टर आपका हैदराबाद में मिलेगा और इसको 1970 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। इसके चेयरपर्सन और एमडी कौन है, तो सिद्धार्थ मिश्रा जो है इसके एमडी हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा कि अभी हाल में समर टोक्यो ओलंपिक हुआ था, तो बताए आपको भारत की तरफ से ज्यूरी कौन सेलेक्ट किया गया था, भारत की तरफ से ज्यूरी कौन बने। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, यानी पवन सिंह जो है यहाँ पर, अब भोजपुरी वाले पवन सिंह नहीं, यहाँ पर यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ joint secretary general of National Rifle Association of India का, ठीक। तो वो थे ये, जिनको यहाँ पे ज्यूरी के लिए यहाँ पे अपॉइंट किया गया था। यहाँ बात करें तो जापान के टोटल सिक्स थे लोग जो इस जूरी में थे मेंबर्स, और बाकी दूसरे कंट्री से, ठीक है। टोटल ट्वेंटी सिक्स जूरी मेंबर थे टोक्यो ओलंपिक के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम लोग बारह जुलाई को कौन सा डे सेलिब्रेट करते हैं। बारह जुलाई को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं international Malala day. International Malala day ये मलाला यूसुफ यूसुफ जाई हैं, जो कि पाकिस्तान की एक यंगेस्ट गर्ल हैं, वोमेन हैं, इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था तो ह्यूमन राइट को लेके। हालांकि पाकिस्तान में माइनॉरिटी के खिलाफ काफ़ी कुछ होता है, उनके मंदिर तोड़े जाते हैं, उनको रिलीजस कन्वर्जन भी होता है, लेकिन कभी यह आवाज़ नहीं उठाई है। पता नहीं कैसे इनको नोबेल पीस प्राइज़ मिला है। अभी खुद देख लो अफगानिस्तान के इशू को लेकर कोई एक्टिविस्ट नहीं आ रहे हैं बोलने के लिए, कोई बयानबाजी नहीं हो रही तालिबान के इशू को लेके, ये भी चुप है कहीं हद तक। तो थोड़ा ये गजब थोड़ा हाइपोक्रेसी है, मुझे नहीं समझ में आता इन्हें कैसे मिल जाता है लोगों को। खैर छोड़िए, तो ये था दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों कि भारत का पहला प्राइवेट एलएनजी फैसिलिटी प्लांट जो है किस शहर में उद्घाटन इसका हुआ। देखिए इसका उद्घाटन नागपुर शहर में हुआ। नागपुर कहाँ है? तो आपका महाराष्ट्र में, ठीक है, याद रखिए। किसके द्वारा हुआ उद्घाटन? तो नितिन गडकरी जी के द्वारा। कौन है नितिन गडकरी जी? तो union minister for road transport and railway highway minister हैं ये, उनके द्वारा ये first private liquefied natural gas का यहाँ पे प्लांट का यहाँ उद्घाटन किए। चलिए ये आप फोटो देख सकते हो इनकी। <clears throat> नेक्स्ट बात करेंगे कि कौन से प्लेयर को यहाँ पर जुलाई मंथ्स का मैन ऑफ द प्लेयर का अवार्ड मिला है आईसीसी की तरफ से। तो देखिए ये मिला है डेवन कॉनवे को, ठीक है। यहाँ पर आपको बात याद रखना होगा कि मेंस ये जो प्लेयर हैं ये न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं और ओपनर हैं ये, और इनको जुलाई मंथ्स का प्लेयर का अवार्ड मिला है। और इंग्लैंड की left arm spinner Sophie Ecclestone है, उनको मिला है यहाँ पे ICC women's player of the month का अवार्ड, ठीक है, जून में, तो याद रखिएगा। मेंस में कौन है? तो यहाँ पर मेंस में डेवन कॉनवे है और इंग्लैंड में सोफी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे ए, कौन सी राज्य सरकार ने अनाउंसमेंट किया है कि एक डिपार्टमेंट बनाया जाएगा फेथ और कल्चर का। देखिए फेथ और कल्चर का एक अलग डिपार्टमेंट बनेगा, तो ये है आपका option B the correct answer. Assam government ने इस चीज़ का अनाउंसमेंट किया है ताकि जो वहाँ के लोग रहते हैं ट्राइबल्स लोग, उन लोगों के कल्चर में कोई बाहरी लोग ना इन्वॉल्व हो, इसको उनको बचा के रखना, उनको कल्चर और फेथ को, इसलिए ये राज्य सरकार ने इसको फैसला लिया है कि ऐसा स्कीम जो है ये लोग वहाँ पे इम्प्लीमेंट करेगा, ठीक है, लोगों के लिए। और यहाँ पे बात करें तो जो आसाम के सीएम हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, ठीक है, इन्होंने ये अनाउंसमेंट किया था। चलिए आपको पता होगा बहुत सारे रिफ्यूजी वहाँ आसाम में आके बस गए थे, तो इसलिए जो आसाम के जो मूल निवासी हैं उनके फेथ और उनके कल्चर को वो लोग डिस्ट्रॉय ना कर सके, इसलिए ऐसा लोग सोच रहे हैं कि एक डिपार्टमेंट बनाया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामायण ऑफ श्री गुरु गोविंद सिंह जी का ऑथर, ये जो बुक है लिखे हैं किसी ऑथर ने, आपको बताना है कौन वो ऑथर है जो रामायण ऑफ श्री गुरु गोविंद सिंह जी है, ये बुक का नाम है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बलजीत कौर तुलसी ने इन्होंने लिखा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी पहली कॉपी नरेंद्र मोदी के द्वारा यहाँ पर रिसीव किया गया है, तो याद रखिएगा।
नेक्स्ट है कि आई सेट सेट टू का यहाँ पे आई सेट टू सैटेलाइट है, किस कंट्री का सैटेलाइट है आपको बताना है। देखिए आई सेट टू जो है ये किस कंट्री का है, तो ये है आपका यूएसए का। जी हाँ, यूएसए की ये सैटेलाइट है, यूएसए की सैटेलाइट। इसका फुल फॉर्म क्या है आई सेट टू का, तो देखिए ये है ice cloud and land elevation satellite two, ठीक है। ये एक किस तरह का सैटेलाइट है, ये स्टडी करेगा ग्लेशियर वगैरह को, आइस को लेके, और बहुत सारे फॉरेस्ट को भी यहाँ पे कवर करेगा, क्लाउड को भी कवर करेगा, ये सब चीज़, ठीक है। तो आप देख सकते हो, इसको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, हालांकि आपको पीडीएफ तो टेलीग्राम चैनल पर मिल ही जाएगा। नेक्स्ट बात करें दोस्तों कि कौन सी राज्य यहाँ होस्ट करेगी खेलो इंडिया यूथ गेम को, तो यहाँ हरियाणा की सरकार जो है, हरियाणा के राज्य में यहाँ पे खेलो इंडिया यूथ गेम होस्ट करेगा हरियाणा सरकार, ठीक है, वो भी दो, फरवरी 2022 में। चलिए नेक्स्ट है कि दोस्तों कि अभी हाल में ही अभय अहमद जो है सेकेंड बार प्राइम मिनिस्टर बने हैं पाँचवें साल, पाँच साल के लिए। तो आपको बताना है कि वो किस के, कौन, कौन से ये कंट्री के यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बने हैं। तो देखिए ये इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, याद रखिएगा इथोपिया के ये प्राइम मिनिस्टर है। किस पार्टी से बिलोंग करते थे, रूलिंग पार्टी से, तो प्रोस्पेरिटी पार्टी से ये बिलोंग करते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग बात करेंगे कि art of conjuring alternate realities, how information warfare warfare space your world, save your world. तो देखो इस बुक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो इस बुक के लेखक है आपके A and B option, A and B जो है यानी option D the correct answer, Shivam Shankar Singh और आनंद विकांता नारायण, ये दो लेखक हैं जो इस बुक के राइटर हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि national research centre on yak किस शहर में लोकेटेड है या फिर किस राज्य में लोकेटेड है। ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है किस शहर में भी है। तो याद रखिए राज्य की बात की जा रही है तो ये Arunachal Pradesh the correct answer, so option C the correct है। अगर शहर की बात की जाएगी तो आपको दिरांग शहर का नाम याद रखना है, ठीक है। ये कामिंग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। ये इसलिए न्यूज में रहा क्योंकि इन्होंने नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के साथ टाई अप किया है, ठीक है, पॉलिसी के लिए, हिमालयन याक के लिए, ठीक है, पहली बार ये पहली इंश्योरेंस कंपनी है। इसके बारे में कुछ बता दें नेशनल रिसर्च सेंटर के बारे में, तो ये जो है आपको बात करें तो एक तरह का रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है और ये डेवलप किया जा रहा है उनके याक के लिए कि उनकी प्रजाति ख़त्म ना हो। और ये किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया, तो Indian council of agriculture research के द्वारा यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया है 1989 में दिरांग शहर में, ठीक है, west Kameng district of Arunachal Pradesh. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग दोस्तों की बताना है आपको कि भारत ने किस कंट्री के साथ cooperation in the field of health and medicine के सेक्टर में यहाँ पे एग्रीमेंट किया है, एमओयू किया है। इसके बारे में मैं वीडियो भी बनाया था जुलाई में, आपको याद होगा जुलाई का एमओयू में जब वीडियो ले आया था मैं इसके बारे में बताया था। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा डेनमार्क। डेनमार्क के साथ यहाँ पर भारत ने एक मेडिसिन एंड हेल्थ सेक्टर में यहाँ पर एमओयू किया है। इससे क्या होगा कि दोनों देश की हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रा सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना इम्प्रूव होगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पर बात करें कि वर्ल्ड यूथ स्किल डे, हाँ world world इस वर्ल्ड यूथ स्किल डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? देखिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है पंद्रह जुलाई को। So option C the correct answer. इसका इस साल की थीम क्या रही? तो reimagining youth skill post pandemic इस साल की इसकी थीम रही। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कि किस कंट्री ने यहाँ पे पहली बार भीम यूपीआई यूज किया है, अपने कंट्री में इम्प्लीमेंट किया है, किस कंट्री ने? तो बात तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भूटान ने यहाँ पहली बार भीम यूपीआई यहाँ पे अपने कंट्री में भी ये लोग लॉन्च करेंगे। ठीक है, इन्होंने फॉरेन मिनिस्टर के साथ मीटिंग किया था और जो भूटान के फॉरेन मिनिस्टर है वो भी यहाँ पे मीटिंग किए थे वर्चुअली, और इन दोनों ने फैसला लिया कि वो जो है भूटान के जो लोग हैं वो भी भीम यूपीआई का यूज कर सकेंगे अपने कंट्री में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि international finance service centre committee authority ने एक फ्रेमवर्क इशू किया है, तो आपको बताना है कि कौन सा वो प्लेटफॉर्म है। तो वो है आपका इंटरनेशनल ट्रेड फाइनेंस सर्विसेज, ये एक प्लेटफॉर्म है। ठीक है, ये बता दें आपको कि international finance service centre authority के बारे में, तो इसको एस्टैब्लिश किया था सत्ताईस अप्रैल 2020 में गांधीनगर गुजरात डिस्ट्रिक्ट में गिफ्ट सिटी में इसको यहाँ पे किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बात करें दोस्तों कि यहाँ पर नए लीडर कौन है हाउस के, ये राज्यसभा के, ठीक है, राज्यसभा के, राज्यसभा हाउस के नए लीडर कौन है, कौन अपॉइंट किए गए हैं। इससे पहले थावर चंद्र गहलोत थे, अब कौन है आपको बताना है। तो देखिए अब हैं यहाँ पे option D the correct answer, Piyush Goyal ji यहाँ पर नए लीडर हैं। ठीक है, राज्यसभा हाउस के, याद रखिएगा। पता है मैं इतना जल्दी जल्दी और इतना आगे क्यों बढ़ रहा हूँ, इसके पीछे रीज़न है क्योंकि यहाँ पे टोटल आपको डेढ़ सौ स्लाइड्स है, उनको मैं अगर एक एक आराम से बनाऊँगा तो कम से कम वीडियो दो ढाई घंटे का हो जाएगा। मैं सोच रहा हूँ एक घंटे के अंदर इसको कंप्लीट कर दूँ ताकि आप बोर ना हो सको। ठीक है, आप बोर ना हो सको। मेरा वीडियो यूपीएससी के लोगों के लिए उतना कारगर होगा या नहीं, उतना यूजफुल होगा कि नहीं, ये तो मैं तो नहीं जानता, लेकिन Bpsc और अदर एग्जाम प्रोस्पेक्टिस के बारे में बात करें जैसे Ssc Railway या Ssc जी जीडी के बारे में, तो या NDA एग्जाम के लिए, तो उनके लिए ये परफेक्ट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि यहाँ पे पलेकू पटा अभिषेकम एक बुक है, आपको बताना है इसके लेखक कौन है। देखिए इसके लेखक हैं यहाँ पे येला यलामांचिली शिवाजी, यलामांचिली शिवाजी एक एमपी हैं, वो हैं इस बुक के लेखक। ठीक है, यहाँ पर बात करें तो इस बुक को रिलीज किया गया था वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू। ठीक है, ये बुक क्या कहता है, तो ये बताता है रूरल इंडिया और एग्रीकल्चर के बारे में। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य या फिर यूनियन टेरिटरीज में पहली बार real time air monitoring station setup किया जाएगा? ठीक है, तो आपको सेटअप किया जाएगा नहीं, मतलब सेटअप किया गया है, तो आप वो है आपका आंसर जम्मू एंड कश्मीर, यानी option D the correct answer. Jammu Kashmir में यहाँ पे पहली बार दोस्तों बात करें तो एयर मॉनिटरिंग सिस्टम स्टेशन खोला गया है। ठीक है, याद रखिएगा। एयर मॉनिटरिंग सिस्टम क्या करता है, तो एयर क्वालिटी को मेजर करता है कि वो कितना पोल्यूट है। ठीक है, जिसमें आपको S O two, N O X, N O two, C O, O three, ये सब चीज़ जो है आपको मेजर करता है। ठीक है, यहाँ पे बात करें तो ये जो है आपका जम्मू कश्मीर कश्मीर में पहली बार जो air quality monitoring system setup किया जाएगा, किया गया है, वहाँ पर बात करें तो जम्मू कश्मीर पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी ने इस चीज़ को सेटअप किया है और इसकी हेडक्वार्टर राजबाग श्रीनगर में देखने को मिलेगी। इसके चेयरपर्सन कौन है, तो सुरेश, सुरेश चुग है, इनके चेयरपर्सन हैं। नेक्स्ट बात करें कि किस राज्य सरकार ने यहाँ पे पहली बार electric bike taxi scheme launch किया है। ठीक है, किस राज्य सरकार ने अपने राज्य में electric bike taxi scheme launch की है। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा कर्नाटका। जी हाँ, option C the correct answer. ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम इन्होंने लॉन्च किया है। कर्नाटका के सीएम बी एस येदियुरप्पा ने इसको लॉन्च किया था बेंगलुरु में, और अब जो नए करंट सीएम हैं वो हैं ट्वेंटी थर्ड सीएम बने हैं, इनका नाम है बसवराज बोम्मई। ठीक है, तो याद रखिएगा बी एस येदियुरप्पा ने यहाँ रिजाइन दिया था, इस्तीफा दिया था, बाद में ये बने। नेक्स्ट दोस्तों है हमारा क्वेश्चन कि world day international justice day को कब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, मतलब इंटरनेशनल वर्ल्ड जस्टिस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड में, तो ये हम लोग सत्रह जुलाई को सेलिब्रेट करते हैं। और इस साल की इसकी थीम रही social justice in the digital economy. क्यों सेलिब्रेट करते हैं, क्या कारण है, तो देखिए इस समय सत्रह जुलाई को ही यहाँ पर पहली बार international criminal court of justice यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था, इसलिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस राज्य सरकार ने अपने राज्य में ग्रेन एटीएम को सेटअप किया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हरियाणा। हरियाणा में पहली बार आपको देखने को मिलेगा ग्रेन एटीएम। ग्रेन एटीएम क्या होता है, तो जो आप राशन लेने जाओगे वहाँ पे गेहूँ वगैरह मिलता है ना, वो ग्रेन एटीएम। ठीक है, ये हरियाणा के गुरुग्राम फारूक नगर में यहाँ पे पहली बार इसको सेटअप किया गया है ताकि लोगों को यहाँ पे सुविधा मिले और परफेक्ट क्वांटिटी में इनको ग्रेन मिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल में ही मंढू मंडुआडीह रेलवे स्टेशन जो कि वाराणसी का है, इसका नाम चेंज किया गया। आपको बताना है इसका नया नाम क्या है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी बनारस रेलवे स्टेशन इसका नाम दिया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि Rustam ji memorial has been instituted by which force in the memory of first DG. ठीक है, रुस्तम मेमोरियल जो है इसको पहली बार यहाँ पर किस फोर्स के द्वारा इस इनको इंस्टीट्यूट किया गया है, जो कि पहले डीजी थे उस फोर्स के। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा सी, यानी बीएसएफ। ठीक है, रुस्तम मेमोरियल जी बीएसएफ के पहले डीजी थे और यहाँ पे पहली बार इनको सम्मानित किया गया, पहली बार कह रहे हैं यहाँ पर पहले डीजी थे और ये इंस्टीट्यूट किया गया है किसके द्वारा, तो बीएसएफ के द्वारा इनको यहाँ पर इंस्टीट्यूट किया गया था। यहाँ पे यूनियन मिनिस्टर, होम मिनिस्टर भी हैं अमित शाह, जो कि स्पीच भी दिए इनके बारे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस कंट्री ने भारत को यहाँ पर M H sixty R multi role helicopter दिया है। ठीक है, और जो कि यह हेलीकॉप्टर किसके द्वारा, किस कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, तो लॉकहीड मार्टिन के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा यूएसए। ठीक है, यूएसए ने यानी यूएस Navy ने यहाँ पर भारत को यह हेलीकॉप्टर दिया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने एक नया फ्रेमवर्क यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है जो कि expected loss based rating scale है, तो एस ई बी आई यानी option A the correct answer. ठीक है, security exchange board of India ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है एक नया फ्रेमवर्क जिसका नाम है expected loss based rating scale. अब बात करें security and exchange of board of India, ये कौन है, तो ये एक रेगुलेटरी बॉडी है सिक्योरिटी कमोडिटी मार्केट भारत का, जो कि किसके अंडर काम करती है, किस जुरिडिक्शन के अंदर काम करता है, तो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस भारत सरकार के अंदर काम करता है। ठीक है, इसको एस्टैब्लिश 12 अप्रैल 1988 को किया गया था और जो स्टैट्यूटरी पावर इसको कब मिली, 30 जनवरी 1992 को मिली थी अंडर आपको S E B I act के तहत 1992। ठीक है, चलिए इसकी हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगी और इसके चेयरपर्सन त्या-, अजय त्यागी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि यहाँ पर फार्मर्स के लिए एक right information at right time portal यहाँ पे उनके अपने भाषा में लॉन्च किया गया है। आपको बताना है कि उस पोर्टल का क्या नाम है। ठीक है, तो देखिए इस पोर्टल का नाम है आपका किसान सारथी। किसान सारथी पोर्टल का नाम है, जहाँ पे किसानों को अपनी भाषा में उनको सही समय पे सही जानकारी मिलेगी कि भाई वो कब क्या कर सकते हैं। अगर उनको बारिश आने वाला है तो क्या करेंगे, उनको बारिश का इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर मान के चलिए खरपतवार खेतों में जम जा रहा है तो उसको कैसे हटाए या फिर कीटनाशक दवाई कैसे यूज करें, इन सब मतलब उनको जानकारी उनकी भाषा में अपनी मिलती रहेगी। मार्केट में मंडी का क्या भाव है, क्या है, सब सब कुछ यहाँ पर सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। ठीक है, यहाँ पर मिनिस्ट्री फॉर एग्रीकल्चर और farm, farmer welfare Narendra Singh Tomar और ministry for electronic and information technology Ashwini वैस, वैष्णव के द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया गया है। ठीक है, चलिए अब बताना है आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी राज्य सरकार ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है one block one product scheme. तो देखिए हरियाणा की सरकार ने one block one product scheme launch किया है। याद रखिए one district one product scheme Uttar Pradesh में भी लॉन्च किया गया है और नॉर्थ ईस्ट स्टेट में भी। ये क्यों इसको लॉन्च किया जाता है दोस्तों? ताकि वहाँ के लोगों को रोज़गार मिले और जो कि डिस्ट्रिक्ट हैं या ब्लॉक है वो आत्मनिर्भर बने और वहाँ के लोगों को रोज़गार मिले। एक तरह से गवर्नमेंट वहाँ पे लोन प्रोवाइड करेगी उन लोगों को ताकि वहाँ इंडस्ट्री बैठे और लोगों को रोज़गार मिले। बेसिकली यही सब होता है और वहाँ की इकोनॉमी जो है, डिस्ट्रिक्ट की इकोनॉमी थोड़ा मजबूत हो। तो ये सब दोस्तों, ठीक है। चलिए ये सब जो मैंने अभी बताया है वही सब है। नेक्स्ट है कि आरबीएल Bank ने यहाँ पे किसके साथ टाई अप करके यहाँ पे इशू करेगी क्रेडिट कार्ड। तो देखिए इशू की है क्रेडिट कार्ड किसके साथ टाई अप करके, तो यहाँ पे वीज़ा के साथ यहाँ टाई अप की है। मास्टर कार्ड के साथ क्यों नहीं की है? क्योंकि मास्टर कार्ड डोमेस्टिक कस्टमर को अपना क्रेडिट कार्ड नहीं प्रोवाइड करता है, इसलिए वीज़ा के द्वारा इन्होंने किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि फीडी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बात करें तो रोबोट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कह दिया तो आप मान जानेंगे होंगे, तो वो कस्टमर को मदद करेगा उनको Bank रिलेटेड क्वेरीज के लिए कभी भी। तो वो कौन सी Bank ने इसको लॉन्च किया है? तो देखो ये फेडी है तो फेडरल Bank ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है। So option D the correct answer. यहाँ पे कस्टमर को उनको अपने यहाँ पे ये जो रोबोट है अपना अगर पोर्टल पे जाएंगे तो अगर कोई भी Bank से रिलेटेड क्यूरीज होगा अगर पूछेंगे तो ये जवाब देगा। नेक्स्ट है यहाँ पे बात करें तो फेडरल Bank के एमडी और सीईओ कौन है? तो श्याम श्रीनिवासन है, ठीक है। और यहाँ पे इस Bank का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो अलुवा केरला में देखने को मिलेगा। यहाँ फाउंडर कौन है? तो के पी हॉर्मिस हैं। और इसका कब बन इसको स्टैब्लिश किया गया था? तो 23 अप्रैल 1931 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। बहुत काफ़ी पुराना Bank है फेडरल Bank. चलिए हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं कि भारत की पहली फिजिशियन महिला कौन है, ठीक है, यानी भारत की सबसे पहली डॉक्टर, महिला डॉक्टर। तो देखिए ये है आपका कंदम कदाम्बिनी गांगुली, ठीक है। ये 1931 में ही ये बात करें तो 1931 कर रहा हूँ, जब ब्रिटिश टाइम के नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले ही ये बनी थी। यहाँ पर दोस्तों है कि बात करें कि ये हाल में ही गूगल ने रिसेंटली इसको सेलिब्रेट किया है, इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में था, तो मैंने इसको यहाँ पे ऐड किया है, ठीक है, क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है कि अभी यहाँ पर बात करें कि किस कंट्री ने किस कंट्री को यहाँ पे आईसीसी का नया मेंबर बनाया गया है, आईसीसी ने नया मेंबर इनमें ऐड किया है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा मंगोलिया, तजिकिस्तान, स्विट्जरलैंड। जी हाँ, यानी तीनों, ऑल ऑफ the above इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे तीनों जो हैं मेंबर बने हैं इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के, ठीक है। और यहाँ पे बात करें कि जब 78 एनुअल जनरल मीटिंग था ना, उस वक्त इनको ऐड किया गया था। और मंगोलिया और तजिकिस्तान, बात करें मंगोलिया आपका 22 और तजिकिस्तान 23 मेंबर्स रहा आपका एशियन रीजन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंटरनेशनल चेस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसको 20 जुलाई को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। So option B the correct answer. ठीक है, ये 1966 से हम लोग सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक लोन एग्रीमेंट किया है किस Bank के साथ, जो कि ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर बनाएगा, डेवलप करेगा। तो ये आपको वर्ल्ड Bank के साथ यहाँ पर, यहाँ पर बात करें तो लोन लिया है भारत सरकार ने, ताकि इसको world bank green national highway corridor बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे भारत का क्या रैंक रहा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में? तो देखिए भारत का रैंक रहा यहाँ फिफ्थ, तो याद रखिएगा option C the correct answer. First पे है चाइना, सेकंड पे जापान, थर्ड पे स्विट्जरलैंड और फोर्थ पे रसिया और फिफ्थ पे हमारा प्यारा भारत। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि कौन सी स्कीम गरीबों के लिए या भिखारियों के लिए लॉन्च की गई है। तो यहाँ पर स्कीम का नाम है दोस्तों स्माइल। ठीक है, so option B the correct answer. इस स्माइल स्कीम के जरिए भारत जो है, भारत सरकार जो है यहाँ पे लोन प्रोवाइड करेगा ताकि इनका मेडिकल फैसिलिटी अच्छा सुधरे, काउंसलिंग हो, बेसिक डॉक्यूमेंटेशन हो, एजुकेशन सिस्टम प्रॉपर जैसे डेवलप किया जाएगा, स्किल डेवलपमेंट होगा, इकोनॉमिक लीकेज, लिंकेज होगा और बहुत कुछ होगा यहाँ पर। ठीक है, चलिए स्माइली का फुल फॉर्म क्या है, तो ये चीज़ याद रखिए, स्माइली का फुल फॉर्म है support for marginalise individual for livelihood and enterprises. ठीक है, इंटरप्राइज इसका ये है फुल फॉर्म है। ठीक है, स्माइल का, तो इम्पॉर्टेंट है। किस मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया, स्कीम को तैयार किया है, तो याद रखना ministry of social justice and employment ने इस चीज़ को फॉर्मुलेट किया है, जो कि आपको पूछेगा और बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बोल रहा हूँ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आता हूँ दोस्तों, तो काफ़ी इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि यहाँ पे पारा ओलंपिक और ओलंपिक कौन सी कंट्री होस्ट करेगी 2032 में? तो ये आपका ऑस्ट्रेलिया इसको होस्ट करेगी पारा ओलंपिक। चलिए आपको जानकर हैरान नहीं हो गई कि पारा ओलंपिक में अभी जो चल रहा है इसमें भारत जो है 24 मेडल जीता है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। नेक्स्ट है दोस्तों कि नेक स्कॉट एक नया स्पेस क्राफ्ट है, किस ऑर्गेनाइजेशन ने इसको बनाया है? ठीक है, किस ऑर्गेनाइजेशन का है ये नया स्पेस क्राफ्ट? तो ये नासा का है दोस्तों। ठीक है, नियर अर्थ एस्ट्रॉयड। ठीक है, ये बात ये देखेगा, मॉनिटरिंग करेगा एस्ट्रॉयड्स, कॉमेट्स और मेट्योर्स को कि भा-, भारत के कर रहा हूँ, ये पृथ्वी की तरफ अगर बढ़ेगा तो इसको मॉनिटरिंग किया जाएगा कि भाई ये डेंजर है कि नहीं है, ये सब चीज़। तो नासा ने इसको डेवलप किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस साल जो समर ओलंपिक रही दोस्तों, इसका मोटो क्या था? ठीक है, नया समर ओलंपिक को छोड़ो ना, ये बात कर रहे हैं ओलंपिक का, ठीक है, हम बात कर रहे हैं ओलंपिक का कि ओलंपिक का जो नया अपडेटेड मोटो है उसको अपडेट किया गया है, तो उसका क्या मोटो था है बताना है। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option C, together from faster higher stronger. इससे पहले एक लैटिन था, लैटिन वर्ड था 1984 में, ठीक है, क्रिक्टस एल्टियस फोर्टियस, लैटिन वर्ड है ये, लैटिन वर्जन है जिसका अभी इंग्लिश वर्जन है फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर, ठीक है, टुगेदर। तो ये है दोस्तों। यहाँ पर बात करें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के बारे में, तो इसको नाइन एटीन नाइन्टी फोर में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर आपको लॉसेन स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगी। और जो करेंट अभी फिलहाल में प्रेसिडेंट है आईओसी के, वो है थॉमस बैच। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। यहाँ पे बात करें दोस्तों कि यहाँ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में कि ये चार में से किसको हटा दिया गया है, रिमूव कर दिया गया लिस्ट में से। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं, सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, लिवरपूल आपकी एक सिटी है इंग्लैंड में देखने को मिलेगी। लिवरपूल को हटा दिया गया है world UNESCO world heritage site से। और बात करें यहाँ पर, इसको 2004 में इसको लिस्ट किया गया था, मतलब लिस्टेड किया गया था लिवरपूल को, बाद में अभी हटा दिया गया है इक्कीस जनवरी 2021 को, तो याद रखिएगा। और भारत को यहाँ पे बात करें तो दो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जोड़ा गया है, दो साइट्स को, जिसका नाम है एक धोलावीरा जो कि गुजरात में है और एक आपका रामपा टेम्पल जो कि तेलंगाना में है, यानी इसको दूसरा नाम इसका काकतीया रुद्रेश्वरा, ठीक है। चलिए, ये शिव टेम्पल है, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि द इंडिया स्टोरी के लेखक कौन है? तो इंडिया स्टोरी के लेखक है बिमल बिमल जलसन, ठीक है। ये आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर हैं और इन्होंने बात किया है भारत की इकोनॉमी हिस्ट्री के बारे में और जो भी लेसन्स इंडियन पॉलिटिकल इकोनॉमी उनके बारे में अपने बुक में इन्होंने दर्शाया है। नेक्स्ट है कि आपको यहाँ पे man portable portable anti tank guided missile जो है, यहाँ पर किस ऑर्गेनाइजर्स के द्वारा यहाँ इस मिसाइल को डेवलप किया गया है? तो देखिए इस मिसाइल को डेवलप किया गया है डीआरडीओ के द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आपसे पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट है कि वर्ल्ड यूनिवर्सिटी समिट्स को कौन ऑर्गेनाइज किया, किस यूनिवर्सिटी ने इसको ऑर्गेनाइज किया? तो देखिए यहाँ ओपी जिंदाल ग्लोबल यूनिवर्सिटी है, उन्होंने इस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी समिट को ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज किया। यहाँ पे बात करें तो उद्घाटन और इसको एड्रेस किया गया था एम वेंकैया नायडू जो कि वाइस प्रेसिडेंट है भारत के, chief guest, as a chief guest के तहत इन्होंने इसको उद्घाटन किया था। और बात करें तो union education and skill development minister थे श्री धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने भी इसको एड्रेस किया था, ठीक है। कहाँ ये मीटिंग हुआ था? तो सोनीपत हरियाणा में हुआ था। और थीम क्या रही दोस्तों? तो universities of the future, building institutional resilience, social responsibility and community impact, इसकी थीम रही इस साल की, तो इम्पॉर्टेंट है।
काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों the stranger in the mirror के ऑटोबायोग्राफी, एक फिल्म मेकर है अपना ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी का मतलब क्या हो कि अपनी आत्मकथा लिखना, तो अपनी आत्मकथा लिखे हैं ये फिल्म मेकर जिसका नाम है the stranger in the mirror. आपको बताना वो फिल्म मेकर कौन है, ठीक है। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा रमेश ओम प्रकाश मेहरा, ठीक है, ये हैं आप ओम प्रकाश मेहरा, इन्होंने लिखा है। और इसका को राइटर कौन है दोस्तों, तो रीता राममूर्ति गुप्ता, ठीक है, रीता राममूर्ति गुप्ता ने ये को राइटर है जो इस बुक को लिखे हैं। नेक्स्ट बात करें दोस्तों कि bank with a soul Equitas के लेखक कौन है, तो देख इसके लेखक है सी के गारियाली। So option A is the correct answer, ठीक है। ये भी फॉर्मर आरबीआई के गवर्नर, गवर्नर है और ये बुक को लिखा है इन्होंने। नेक्स्ट है inequality report 2021 India's unequal health care story, ये रिपोर्ट किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहाँ पर दिया गया है, तो ये आपका ऑक्सफैम के द्वारा यहाँ पे रिपोर्ट को बताया है। इन्होंने बताया कि भारत की जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है और हेल्थ सेक्टर है जो रूरल एरियाज में काफ़ी ज़्यादा पुअर है, इस चीज़ पर ध्यान देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर कि जगाजोग जो है, जगजोग यहाँ पर Social Media प्लेटफॉर्म का अल्टरनेटिव है, किस कंट्री ने इसको डेवलप किया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। जी हाँ, ध्यान का हैरान हो गया ना, बांग्लादेश ने Facebook का एक अल्टरनेटिव जगाजोग यहाँ पर बनाया है। तो ये है, भारत भी बनाता है, ऐसा बात नहीं है, भारत का Koo है, बहुत ऐप है, बहुत सारा है, WhatsApp का अल्टरनेटिव है, लेकिन यहाँ पे है कि पॉलिटिकल की वजह से नहीं होता है। यहाँ तो लोग बटे हुए हैं आपस में ही, एक राइट विंग के हैं, एक लेफ्ट विंग के हैं। तो राइट विंग वाला अगर कुछ लाएगा तो कहेगा लेफ्ट वाला कि भाई ये उसका प्रोपेगेंडा है, यहाँ पे मत ज्वाइन करना। यहाँ पे इक्वलिटी नहीं है, यहाँ इक्वलिटी होना चाहिए भारत में। तो ये कुछ है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों समर ओलंपिक गेम के बारे में कि यहाँ पर बात करें कि ऑफिशियली कौन, इसका उद्घाटन किसने, किसके द्वारा हुआ, जो कि बत्तीसवां समर ओलंपिक टोक्यो गेम था, या ये भी आपको याद रखना है। तो देखिए इसका उद्घाटन एम्पेरर नोरू, नोरूहिटो के द्वारा किया, जो कि जापान के हैं, ठीक है, इनके द्वारा ये किया गया ओपन। नेक्स्ट बात करें कि बाल गंगाधर तिलक जयंती कब सेलिब्रेट करते हैं हम लोग। <clears throat> तो देखिए बाल गंगाधर तिलक जयंती जो हम लोग, सॉरी, बाल गंगाधर तिलक जयंती जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं वो हम लोग जुलाई ट्वेंटी थर्ड को करते हैं, ठीक है। और बात करें तो बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक जो हैं यहाँ पर तेईस जुलाई, तेईस जुलाई नाइन एटीन फिफ्टी सिक्स से लेके एक अगस्त नाइनटीन ट्वेंटी को इनका स्वर्गवास, एक अगस्त नाइनटीन ट्वेंटी को इनका स्वर्गवास हो गया था। केशव बाल गंगाधर तिलक इनका नाम है। ये एक नेशनलिस्ट है, टीचर थे, इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट है, ठीक है। इनको तो कौन नहीं जानता, आप सब जानते होंगे।
नेक्स्ट है मीराबाई चानू ने कौन सा मेडल जीता टोक्यो ओलंपिक 2021 में वोमेन्स 49 केजी कैटेगरी में? तो ये सिल्वर अवार्ड जीता। साथ ही साथ बता दें कि कौन कौन से लोगों ने मेडल जीता इस 2020 समर ओलंपिक का। तो देखो मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीता 49 केजी वेट लिफ्टिंग में। पीवी सिंधु ब्रॉन्ज मेडल जीती बैडमिंटन वुमेन सिंगल्स में। रवि कुमार दहिया सिल्वर मेडल जीते मेंस 57 केजी फ्री स्टाइल रेसलिंग में। यहाँ बात करें तो इंडियन हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। बजरंग पुनिया ने ब्रॉन्ज मेडल जीता 65 केजी फ्री स्टाइल रेसलिंग में। नीरज चोपड़ा गोल्ड मेडल जीता जेवलिन थ्रो में, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हो इनका इमेज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करें कि यहाँ पर कौन सी जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे एक रिपोर्ट को रिलीज किया है रिन्यूएबल इंटीग्रेशन इन इंडिया 2021। तो ये रिपोर्ट को करने वाला है ऑप्शन डी जो है सही करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ई आई ए और नीति आयोग ने इस चीज़ को लॉन्च किया है। यानी इंडिया एनर्जी शायद एजेंसी की अथॉरिटी है, आप देख लेना इसका फुल फॉर्म, मैंने इसमें मेंशन नहीं किया होगा शायद। हाँ देखो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया हूँ और मैं भी भूल गया हूँ इसका, तो देख लीजिएगा इंटरनेट पे आई ए का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। इन्होंने बात किया है कि कौन सी राज्य सरकार, कौन सी सर यहाँ पे सरकार कर रहा हूँ, कौन सी राज्य ने यहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया रिन्यूएबल रिच सेक्टर में या रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में। तो देखिए यहाँ पे महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटका ने बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। उन्होंने बताया कि यहाँ से काफ़ी ज़्यादा रिन्यूएबल रिच स्टेट है ये, तो ये सब चीज़ है। माई गवर्न मेरी सरकार पोर्टल को किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश की राज्य सरकार ने इसको लॉन्च किया है। यहाँ पर बताया जा रहा है पीएम सीएम के द्वारा कि ये लोगों से फीडबैक लेंगे, इन्फॉर्मेशन लेंगे और बहुत सारे स्कीम भी लॉन्च करेंगे उनके लिए, ठीक है। ये छब्बीस जुलाई को ये पोर्टल लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट दोस्तों कि यहाँ पे an ordinary life portrait of an Indian generation के बुक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है अशोक लवासना, लवासा, ठीक है, इसके लेखक हैं। चलिए ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि इंडियन Navy ने कौन सा एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया ईस्टर्न कोस्ट ऑफ अफ्रीका, जो कि 26 जुलाई से लेके 6 अगस्त को हो रहा है। तो देखिए ये इंडियन Navy जो अभी पार्टिसिपेट की है उसका एक्सरसाइज का नाम है कटलस एक्सप्रेस, ठीक है। कटलस एक्सप्रेस में इन्होंने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया है जो कि ईस्टर्न कोस्ट ऑफ अफ्रीका में हो रहा है, 26 जुलाई से लेकर 6 अगस्त तक होगा। इसके अलावा बात करें तो आईएनएस तलवार भी इस पार्टिसिपेशन में यहाँ पर बात करें तो पार्टिसिपेट है। और बात करें कि list of some defence exercises के बारे में, जैसे कि रेड फ्लैग आपका इंडिया और यूएसए के बीच में हो रहा है एक्सरसाइज, अल नगा इंडिया ओमान के बीच में होता है, बोल्ड कुरुक्षेत्रा इंडिया और सिंगापुर में होता है, इक्वेरियन आपका इंडिया और मालदीव में होता है, और रुद्र शक्ति इंडिया इंडोनेशिया में होता है। एक हो इंदिरा भी होता है, इंदिरा एक्सरसाइज जो कि इंडिया रसिया के बीच में होता है, और फेज, फेज एक्सरसाइज जो कि आपका इंडिया यूके के बीच में होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ याद रखिएगा।
नेक्स्ट है कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे किस दिन को हम लोग सेलिब्रेट किया करते हैं। देखिए 28 जुलाई को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारत, किस राज्य सरकार ने यहाँ पे देवरिया स्कीम को लॉन्च किया है। देखिए देवरिया स्कीम को लॉन्च किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने, ताकि आयुर्वेद को प्रमोट कर सके और जो ट्राइबल्स लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट दे सके। बेसिकली यही है और कुछ नहीं, तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं, तरफ पढ़ते हैं कि इंडो रसिया का ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुआ है, उसका क्या नाम है। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक्सरसाइज के बारे में बताया था, तो ये आपका option B the correct answer Indra, ठीक है। यहाँ पर बात करें तो ये एक्सरसाइज ट्वेल्थ एडिशन था, जो कि आपको पता होना चाहिए, आपको एग्जाम में पूछा है, NDA के पेपर मैंने देखा है, इसमें कई बार पूछा है कि कौन कौन सा एक्सरसाइज होता है, कौन सा एडिशन होता है, किस का, किस कंट्री के बीच में होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो याद रखिएगा। रसिया में ये एक्सरसाइज कंडक्ट हुआ था, इस चीज़ को भी याद रखना है कहाँ हुआ था, ठीक है। रसिया के कौन से शहर में हुआ था ये भी आपको याद रखना है, तो वोल्गो, वोल्गोग्राड में हुआ था, ठीक है, वोल्गोग्राड में हुआ था, ठीक है। यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला ने, एक बिलियनियर है, इनको कौन नहीं जानता है, आप सब जानते हैं कि स्टॉक मार्केट के बिग बुल हैं ये, ठीक है, या फिर कहिए तो काफ़ी बिलियनियर है ये। इन्होंने एक अनाउंसमेंट किया है कि ये लॉन्च करेंगे नया एयरलाइन, आपको बताना उसका क्या नाम है। तो देखिए इसका नाम है आपका Akasa Air, C option C the correct answer, ठीक है। इन्होंने लो कॉस्ट एयरलाइन लॉन्च करेगा ताकि मिडिल क्लास भी आसानी से यहाँ पे सफ़र कर सके, ठीक है। टोटल इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है थर्टी फाइव मिलियन डॉलर का, ठीक है। और इन्होंने बोला है कि चार साल के अंदर चालीस प्लेन खड़ा कर देंगे ये, तो ऐसा कुछ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा कि ला गणेशन जो कि सत्रहवें गवर्नर बने, सेवनटीन गवर्नर है किस राज्य के, हमको बताना है कि ला गणेशन शपथ लिए हैं सत्रहवें गवर्नर के रूप में किस राज्य में, तो ये मणिपुर में ये दिए हैं। हालांकि ये बात करें तो ये बीजेपी के एमपी थे, ठीक है, तमिलनाडु में इन्होंने शपथ लिया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों जो मैंने आपके सामने डिस्कस किया, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। देखिए यार ऐसा है कि इसलिए मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे पास साधन नहीं है, वैसे मैं पूरी तरह से लिख कर नहीं पढ़ा सकता। मैं तो मैं मोबाइल में वीडियो बना रहा हूँ और आपको पता है मैं सुबह से इस वीडियो को रिकॉर्ड करने में मेरे को कितना घंटा लग गया, बहुत देर लगा। आज टीचर्स डे था तो एक तो बगल वाले इंस्टीट्यूट में बहुत सारे डीजे गाने बज रहे थे तो काफ़ी डिस्टर्बेंस हुआ। फिर जैसे ही म्यूजिक ख़त्म हुआ फिर मैंने बनाना शुरू किया, ऊपर से क्या हुआ कि बहुत सारी तकलीफ़ें आई। खैर छोड़ो ये सब एक्सक्यूजेज है, हटाओ ये सब चीज़। बस उम्मीद करता हूँ कि बस सही सलामत आपको ये जानकारी मिल जाए, हमारा वीडियो मिल जाए, अच्छा से अपलोड हो जाए और आप लोग अच्छे से तैयारी कर लो अपने एग्ज़ाम के लिए, आने वाले एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। कमेंट करके बताना यार कैसा लगा, और हम मेरा मेहनत को यार देखते हुए अगर पसंद करते हो तो यार चैनल को ज़रूर लाइक करना, नहीं है तो फिर मत लाइक करना, आपकी मर्ज़ी, ठीक है। और सब्सक्राइब ज़रूर करना यार, ठीक है। सब्सक्राइब करोगे तो यार सपोर्ट मिलता है, ठीक है।
इसको पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आपको Telegram चैनल ज्वाइन करना होगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, thank you, have a great day, जय हिंद।